Shri Danish Ali ji.
धन्यवाद सभापति जी, आपने मुझे एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा उठाने का मौका दिया। देश में पत्रकारों एवं हास्य कलाकारों की आज़ादी छीनी जा रही है। उन्हें ईमानदारी से कार्य करने एवं देश में हो रहे घटनाओं को सच्चाई देश की व दुनिया के सामने लाने पर जेल भेजा जा रहा है। आज़ाद देश में यह क्या देखने को मिल रहा है सभापति जी? दिल्ली विधानसभा चुनाव के समय कितने तथाकथित बुद्धिजीवियों के साथ देश के कई नेताओं ने भड़काऊ भाषण व वक्तव्य दिए थे, लेकिन आज तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। पत्रकार जो देश का चौथा स्तंभ है, उनकी आज़ादी छीनी जा रही है। एक बार फिर देश में इमरजेंसी जैसी स्थिति नजर आ रही है। हाल ही में stand up comedian Munawar Faruqui को जेल में भेजा गया। सिंधु बॉर्डर से स्वतंत्र पत्रकार मनदीप पूनिया को गिरफ्तार किया गया। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में दलित महिला के साथ हुए बलात्कार को कवर करने जा रहे सिद्दीक कापन को को जो है जेल में बंद रखा जा रहा है।
Yes.
आजमगढ़ में सरकारी स्कूल के अंदर बच्चों के झाड़ू लगाने के वीडियो बनाने वाले एक पत्रकार को गिरफ्तार किया गया। कई ऐसे बड़े पत्रकारों के खिलाफ जो है कई राज्यों में मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं।
समाप्त कीजिए।
ये पत्रकारी, आजाद पत्रकारिता की आवाज को दबाने का काम इस देश में हो रहा है।
श्री श्री कृष्णपाल सिंह यादव जी।
माननीय सभापति जी, मैं ऐसी सैकड़ों घटनाएं सामने आई हैं। अपराध करने वाले व अन्य बदमाश सड़कों पर घूम रहे हैं, लेकिन पत्रकार और कॉमेडियनों को जेल की सलाखों के पीछे भेजा जा रहा है।
श्री कृष्णपाल सिंह यादव जी।
मैं माननीय
धन्यवाद।